अस्सलाम वालेकुम my to family, कैसे हैं आप सब? I hope कि सब अच्छे से होंगे। मैं हूं रूबी और मेरे चैनल Rubi's cooking में आप सबका स्वागत है। आज मैं बहुत ही मज़े का डिज़र्ट रेसिपी लेकर आई हूं। आपने चावल के kheer तो बहुत खाए होंगे, आज हम गाजर का kheer बनाएंगे और बहुत ही सिंपल तरीके से और कम ही इंग्रेडिएंट्स के साथ ये kheer बना के हम तैयार करेंगे। चलिए फटाफट रेसिपी की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे मैंने आधा केजी गाजर लिया है, एकदम लाल रंग का गाजर यूज़ करें, इसमें कलर बहुत अच्छा आता है। और यहाँ पे मैंने तीन से चार टीस्पून चावल को मैंने भिगो के एक घंटा पहले रख दिया था, इसे हम साइड में रख लेंगे। और यहाँ पे मैंने एक लीटर दूध लिया है, मैंने इसमें भैंस का दूध इस्तेमाल किया है, आप चाहें तो काउ मिल्क भी ले सकते हैं। फटाफट गाजर को क्लीन कर लेंगे। यहाँ पे मैंने गाजर का छिलका निकाल लेंगे पहले। उसके बाद मैं इसे कद्दूकस कर लूँगी। ये चीज़ ग्रेटर आता है, उसी से हम इसे ग्रेट करेंगे क्योंकि हमें बहुत बारीक गाजर चाहिए। फटाफट मैं इसे ग्रेट कर लूँगी और हो सके तो पतला गाजर यूज़ करें, ज़्यादा मोटा गाजर यूज़ ना करें। यहाँ पे मैंने पूरा ग्रेट कर, करके रख दिया है। अभी हम चावल को ले लेंगे। ये चावल हमें पीसना नहीं है, इसे हम हाथ, अभी काफ़ी भीग चुका है, इसे हम हाथ की मदद से मैश कर लेंगे। अब हल्का हल्का दबा दबा के इसे मैश करेंगे ना तो बहुत ही अच्छे से ये चावल टूट जाएगा। चलिए इसे हम साइड में रख लेते हैं। यहाँ पे एक कढ़ाई में मैंने घी गरम कर लिया है। टू से थ्री टीस्पून हम घी ऐड करेंगे और हमारा जो कद्दूकस किया हुआ गाजर है वो हम इस घी में ऐड करेंगे, क्योंकि हमें गाजर को पूरे अच्छे से जितना भी उसमें मॉइस्चर है पूरे घी में भून के हमें सुखा लेना है। अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो हमारा ये जो दूध है वो फट जाएगा डालते ही। याद रखें, जब तक अच्छे से गाजर भून ना जाए हमारा, हमें इसमें दूध ऐड नहीं करना है। हमें बहुत ही अच्छे से ये गाजर को भून के एकदम ड्राई कर लेंगे। देखिए कितने अच्छे से ड्राई हो चुका है। अभी मैं इसमें क्रश किया हुआ जो चावल था मैंने वो भी ऐड कर लिया है। अभी दोनों को दो मिनट और भूनेंगे हम, क्योंकि जो चावल का मॉइस्चर है वो भी सूख जाए साथ में। दोनों को अच्छे से भूनने के बाद अभी इसमें हम मिल्क तो ऐड करेंगे, लेकिन एक साथ मिल्क नहीं ऐड करेंगे ना तो लम्स बन जाएगा। थोड़ा थोड़ा मिल्क ऐड करेंगे, मिक्स करेंगे, फिर थोड़ा थोड़ा में ऐड करेंगे, फिर मिक्स करेंगे। ऐसे ही करते करते हम दूध को ऐड करेंगे इस kheer में। अगर आप गाजर नहीं भूनेंगे तो इस टाइम में दूध फट जाएगा। ध्यान रखें कि आपको गाजर को बहुत ही अच्छे से भूनना है। देखिए मैंने फिर थोड़ा सा डाला है, फिर अच्छे से मिक्स करेंगे। जब अच्छे से मिक्स हो जाए तो आप पूरा दूध को एक साथ डाल सकते हैं।
गाजर रेड लेने से एक फ़ायदा है कि इसका कलर बहुत अच्छा आता है नेचुरल। इस पर मैंने थोड़ा सा केसर के धागे भी डाले हैं, जिससे थोड़ा नेचुरल कलर भी आ जाएगा और टेस्ट भी बढ़ता है। अभी मैं इसे स्लो मीडियम आंच में कम से कम 20 से 25 मिनट तक एकदम मीडियम आंच में पकाऊंगी। जब तक हमारा हमारा चावल अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए तब तक हमें बहुत ही अच्छे से इसे पकाना है। और याद रखिए गैस का फ्लेम पहले तो हम मीडियम रखेंगे, उसके बाद हम लो कर लेंगे, क्योंकि हमारे kheer के ऊपर जो मलाई जमेगी उसे हमें जमाना है बीच बीच में। और थोड़े से मैंने इलायची के दाने डाल दिए हैं। ये जो मलाई जमी है ना, मुझे ऐसे ही मलाई इसमें जमाना है और वापस kheer में अच्छे से मिक्स करते जाना है। इससे kheer में बहुत ही रिचनेस आता है, बहुत ही थिकनेस भी आता है और खाने में बहुत ही अच्छा लगेगा। अभी मैं ऐसे हम मिक्स करते जाएंगे और साइड साइड में जो लग रहा है ना उसको भी निकालते जाएंगे साथ में। देखिए कितना क्वांटिटी दूध का कम हो चुका है और kheer गाढ़ा भी हो रहा है। ऐसे ही पकाते जाएंगे। देखिए हमारा kheer काफ़ी गाढ़ा हो चुका है। अभी मैं इसमें एक कप शक्कर डालूंगी, क्योंकि गाजर मैंने ऐड किया है, गाजर ऑलरेडी बहुत रेड था, उसका भी एक मीठापन है अभी kheer में, तो इसमें हम शक्कर क्वांटिटी कम रखेंगे। आप अपने टेस्ट के मुताबिक रख सकते हैं। जैसे ही हमारा शक्कर मिक्स हो जाएगा अच्छे से, दो से ढाई मिनट और पकाएंगे, हमारा kheer का देखते हैं तैयार हो चुका है। अभी एक मैंने यहाँ पे कटोरी ले लिया है, अभी फटाफट इसमें हम सर्व कर लेंगे। थोड़े से गार्निशिंग के लिए मैंने इसमें काजू रख दिया, बाकी मैंने कोई भी ड्राई फ्रूट kheer में ऐड नहीं किया। ऐसे भी ये kheer बिना ड्राई फ्रूट का बहुत ही मज़े का बनता है, तो एक बार ज़रूर ट्राई करें ऐसे kheer. मैंने यहाँ पे डेकोरेशन कर लिया है। अभी मैं फटाफट इसे सर्व कर लूँगी। यहाँ पे मैंने एक मट्टी के प्याले में सर्व किया है और एक कटोरी में सर्व किया है। आपको मेरी ये kheer ki recipe कैसी लगी मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप सबको मेरी वीडियो में रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। इस वीडियो में मिलूंगी। अल्लाह हाफिज़।